फरवरी महिने की सरकारी नौकरी जो की 12th and Graduate Candidate के लिए हैं इस वीडियो में हम जानने वाले हैं फरवरी मंथ में 12th and Graduate Candidate के लिए 5 government jobs हैं 5 SE departments हैं जिसमें vacancies आई हुई हैं और कुछ में आने बाली हैं उनी भरतियों के बारे में आज मैं आपको इस वीडियों बताऊंगी और ये जो भी vacancies में आपको बताऊंगी सारी All India लेवल की है Central Government है यानि Central लेवल की vacancies है So All India से Male and Female Candidate इसमें apply कर सकते हैं अगर आप 12 या graduate base पर job search कर रहे हैं ये जो vacancies हैं कुछ इसमें आने वाली है और कुछ आ चुकी है तो अगर हम देखें overall तो इसमें जो vacancies है 20,000, 20,000 plus vacancies के बारे में अभी मैं आपको बताऊंगी अभी तक जो मुझे information है जिन vacancies के बारे में उनके बारे में बता रही हूँ लेकिन in future हो सकता है फरवरी मन्त में और भी different department से vacancies release हो notifications release हो तो जैसे ही कोई vacancies आएगी मैं उन पर भी वीडियो upload करूँगी अगर आप 12 या graduate candidate है 12 जॉब सर्च कर रहे है या graduate level की जॉब इसके अलाबा इसके पहले मैंने एक वीडियो upload किया था जिसमें 10th level की सरकारी नौकरी फरवरी मन्त में बताई गई है फरवरी मन्त में 10th level की 58,000 प्लस vacancies के बारे मैंने आपको उस वीडियो में बताया है सरकारी नौकरी है 10th level पर बहुत ही भरिया अभी भरती आई हुई है बहुत बड़ी vacancies आई हुई है 58,000 प्लस vacancies है different departments में अगर आपने वो वीडियो विजिट नहीं किया है वीडियो विजिट कर लिजगा link आई बटन पर दे दूँगी 10th pass candidate या 10th standard की अगर आप 10th level की वेकेंसी सर्च कर रहे है उस वीडियो को विजिट जरूर कीजेगा अभी हम इस वीडियो में 12th and graduate candidate के लिए जानेंगे So friends मैं हूँ आस था and welcome करती हूँ आपका अपने YouTube channel government job genuine notification सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं upcoming vacancy के बारे में जो की February मन्त में notification release होने वाला है 12th and graduate candidate के लिए ठीक है अभी vacancy आई नहीं है notification फरवरी last week तक इसका notification आने वाला है सबसे पहले हम उसी vacancy के बारे में जानते है So ये जो vacancy है ये SSC की तरफ से आने वाली है Staff Selection Commission की तरफ से Selection Post Phase नाम से आपने notification सुना होगा Post Phase 9, 10 इस तरह से notification release होता है तो ये ही notification Staff Selection Commission की तरफ से February मन्त में release होने वाला है जिसमें कि अगर हम बात करें vacancies की तो अभी तक जो vacancies आई है वो 3000 plus 3500 something vacancies आती है तो almost यहाँ पर 4000 तक आ सकती है ये vacancies Post की बात करेंगे तो इसमें LDC, UDC, MTS, Junior Assistant, Personal Assistant, Junior Secretariat, Assistant Stenographer Post के लिए है Age limit क्योंकि ये various post vacancies रहती है इसमें लगबग सभी departments में सभी ministries में 10th, 12th graduate सभी level की post इसमें रहती है तो post के हिसाब से इसमें आपकी age criteria भी different रहता है 18 to 25 year, 18 to 24 year या 20 जो graduate level की रहेंगी वहाँ पर आपका 21 से 30 year या 32 year अपर इस limit रहती है ये general candidate के लिए है reserve categories के candidate को relaxation मिल जाता है तो इसमें 10th level की भी vacancies आएंगी ठीक है लेकिन अभी हमारा जो main topic है वो है 12th and graduate candidate के लिए तो ये notification SSE की तरब से release किया जाना है और ये release किया जाएगा 24 फरवरी 2023 को SSE examination calendar के accordingly ये 24th February 2023 को इसका notification release किया जाना है और all India से male and female candidate इसमें eligible होते हैं apply कर सकते हैं तो अगर आप graduate candidate है 12th pass out है या फिर मैं कहूंगे आप 10th भी हैं तो 10th pass के लिए भी इसमें post रहती हैं आप apply कर सकते हैं ये best opportunity है SSE की तरब से जो notification release होते हैं उसमें application fees भी 100 रुपीज रहती है unreserved male candidate के लिए सभी female candidate किसी भी category को belong करती हो SCST candidate, PWD candidate इन सभी के लिए application fees माफ होती है सिर्फ unreserved यानी general male and OVC male candidate को 100 रुपीज application fees देनी होती है सो इसका notification 24th feb को आने वाला है अगर जैसी notification आएगा हम मैं detail में video upload करूँगी फूरा information आपको उसमें दूँगी फिर भी अगर आपको नहीं पता है कि stop selection phase क्या होता है तो इस पर भी मैंने video upload किया हुआ है link आई बटन पर दे दूँगी फिर end screen पर visit कीजेगा next vacancy देखेंगे next जो vacancy है वो है ICG यानि Indian Coast Guard की तरफ से vacancies आई हुई है GD और DB के लिए total vacancies 255 है 255 total vacancies है दोनों को मिला करके लेकिन अगर हम बात करें कि आप 12th base पर किस post के लिए क्योंकि ये 10th और 12th दोनों के लिए मैंने previous जो 10th pass out वीडियो अपलोड किया है उसमें मैंने आपको बताया है अब यहाँ पर अगर हम 12th की बात करें तो general duty post रहेगी आपकी general duty के लिए 12th pass candidate अपलाए कर सकते हैं 18 से 22 साल general candidate के लिए age limit है और 12th में आपका physics और mathematics होना चाहिए तो आप इसमें अपलाए कर सकते हैं application 6 फरवरी से start होंगे अभी start नहीं है online apply करना होगा 6 फरवरी से start होंगे last day ट्राएगी 16 फरवरी all India से इसमें भी apply कर सकते हैं central की job है so इसमें DB के लिए 10th pass करते हैं लेकिन GD जो general duty है इसके लिए 12th pass करते हैं आपका science से होना चाहिए physics and mathematics से तो आप इसमें apply कर सकते हैं next देखेंगे LIC की तरफ से LIC की तरफ से notification आया हुआ है 9394 total vacancies है ADO की post रहेगी ADO means होता है apprentice development officer apprentice development officer की post रहेगी इस criteria है 21 से 30 साल bachelor degree आपने किये किसी भी subject से आपने graduation किया है apply कर सकते हैं application running है last date है 10 फरवरी 2030 apply नहीं किया है अभी तक आप apply कर दीजे all India से male female candidates apply कर सकते हैं any graduate candidate apply करेंगे और यह जो age मैं आपको बता रही हूँ किसी भी vacancy के लिए general categories के candidate के लिए reserve categories के candidate को age relaxation मिल जाएगा so vacancies काफी अच्छी है 9394 अल इंडिया में भरती रहेगी अगर इसके लिए Alice Will हो apply कीजेगा next step मनीत मनीत मीन्स मौतिलाल नहरू National Institute of Technology इसमें total 103 vacancy है junior assistant, senior assistant, personal assistant stenographer upper age limit 33 year और यहाँ पर 12th graduate diploma, BE, BTEC सब भी के दिये है running है इसके application अभी चल रहे हैं last date 15 February 2023 रहेगी apply नहीं किया है apply कर दीजिए और इंडिया से इसमें भी apply कर सकते हैं male and female apply कर सकते हैं and last में अगर हम बात करें 5th number की vacancy की तो यह आई हुई है UPSC CSE यान Union Public Service Commission Civil Service Examination total vacancies 1105 vacancies है administrative services रहती हैं इसमें age limit 21 से 32 साल रहती है graduate candidate, any graduate candidate apply कर सकते हैं application start हो गए है कल से ही इसके application start हुए है last date आपकी 21 फरवरी 2023 रहेगी all India से male and female candidate इसमें apply कर सकते हैं अब यह जो administrative service यानि CSE के दौरा बहुत सी post रहती है post के बारे में मैंने बताया हुआ है कल ही video upload किया था इसके notification पर visit कर लीजेगा इसमें आप IAS, IPS, IFS इस तरह की post रहती है administrative services है police department में भी vacancy post रहती है railway में भी रहती है अगर apply नहीं किया है तो apply कर लीजेगा कफी अची post है लेकिन हाँ इसका condition काफी tough रहता है आप सभी जानते होंगे UPSC के जो examination है यह काफी tough है लेकिन अगर आप पहले से preparation कर रहे है coaching ले हुई है तो वो candidate यहाँ पर जरूर और अगर आप in future भी करना चाहते हैं तो coaching लेकर के आप भी इसको clear कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है ओके so UPSC, CSE के examination जो date वगगरा है सब कुछ मैंने अपने उस वीडियो में clear किया है so friends यह थी फरवरी मन्त की 12th and graduate level की सरकारी नौकरियां भरती जिसमें से एक vacancy आने वाली है अभी SSE की तरब से वाकि अभी running है दो आने वाली है Indian Coast Guard की भी और SSE की इसके अलाबा बाकि की जो है वो running में है last date क्या है मैंने आपको clear कर दिया कितनी post है कहाँ पर male, female apply कर सकते है central level की है अगर interested हो तो इन message कुछ पर मैंने video upload किया हुआ है ICG की जब notification आ जाएगा तो मैं Indian Coast Guard पर भी detail video upload कर दूगी आसा करते हूँ यह video आपको पसंद आया होगा video पसंद आया होगा तो like and share कीचेगा thank you